आगे हम सरात से पूछती है, जब मेरे पापा तुम्हारे दुश्मन हैं तो फिर तुमने मेरे पापा को क्यों बचाया? तो सरात जैसे ये बात सुनता है वो तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और वो ओम को कहता है, तुमने क्या कहा, जरा फिर से कहोगी? तो ओम कहती है, मैंने सुबह तुम्हारी और आंटी की सारी बातें सुन ली थी और मुझे पता चल गया है कि मेरे पापा तुम्हारे दुश्मन हैं। क्या सच में मेरे पापा तुम्हारे दुश्मन हैं? तो सरात कहता है, हाँ तुम्हारे पापा मेरे दुश्मन हैं, उन्होंने मेरी लाइफ बर्बाद कर दी और अब मैं उनकी और उनकी बेटी की लाइफ बर्बाद करूंगा। तो ओम कहती है, इतने दिन जो तुम मेरे साथ प्यार के कस्में खा रहे थे, क्या वो सब झूठ है? क्या सच में तुम मुझसे प्यार नहीं करते? तो सरात कहता है, मैंने तुमसे कभी भी प्यार नहीं किया, मैं बस तुम्हारे साथ इसलिए हूँ ताकि मैं तुम्हारे बाप से बदला ले सकूं। तो ओम जैसे ये सब सुनती है उसका दिल तो पूरी तरह टूट जाता है। आगे सरात को उसके बंदे का कॉल आता है और वो उसे बताता है कि ओम के पापा की हालत बहुत ही खराब है। तो ओम जब इस बारे में जानती है तो वो सरात के साथ जाने की जिद करती है। दूसरी तरफ विन को भी हॉस्पिटल में होश आ जाता है, पर वो उनको ओम की फिक्र होने लगती है क्योंकि वो अभी तक वापस नहीं आई हुई होती है। तो आरा कहती है, तुम क्यों फिक्र कर रहे हो ओम की, वो सरात के साथ है और सरात उसका बहुत ही अच्छे से ख्याल रखता है, तुम्हें पता है ना। तो वो अपनी बहन की सारी बातें सुन लेता है, लेकिन पता नहीं क्यों उसे कुछ अच्छा नहीं लग रहा होता है। आगे ओम अपने पापा से मिलती है और अपने पापा की ऐसी हालत देखकर तो वो पूरी तरह रोने लगती है और वो सरात से भीख मांगने लगती है कि वो उसके पापा को यहाँ से जाने दे। पर सरात तो एक नंबर का जल्लाद बन गया होता है, उसे ओम की आंसुओं से भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता है। उल्टा वो ओम को कहता है, तुम्हारे बाप ने जो मेरे साथ किया है उसका बदला तो मैं उससे लेकर रहूंगा। जिस तरह मैं तिल तिल कर मरा हूँ ना, उसी तरह तुम्हारा बाप भी तिल तिल कर मरेगा। और सरात ओम को खींचते हुए वहाँ से लेकर चला जाता है और उसके बाद उसकी आंखों में पट्टी बांधकर उसे एक सुनसान जगह पर लेकर जाता है और वहाँ जाकर उसे जंजीर से बांध देता है। तो ओम सरात से पूछती है, तुम मुझे कहाँ पर लेकर आए हो, तुम मेरे साथ क्या करने वाले हो? तो सरात कहता है, आज रात मैं तुम्हें मारने वाला हूँ। तो ओम ये बात सुनकर पूरी तरह डर जाती है और वो सरात से बार बार भीख मांगती है कि वो उसे वहाँ से जाने दे। पर सरात तो एक नंबर का जल्लाद बन गया होता है जिसके ऊपर रिवेंज का भूत सवार हो गया होता है और वो अपने रिवेंज के चक्कर में ओम के साथ बहुत ही बदसलूकी करता है और उसे उस घर में अकेला छोड़कर वहाँ से चला जाता है। आगे सरात रिजोर्ट वापस आता है तो आंटी वान सरात से पूछती है कि ओम कहाँ पर है। तो सरात आंटी वान से झूठ बोलता है कि ओम की डैड की तबीयत खराब हो गई है, इसलिए ओम उनसे मिलने गई है और कुछ दिन ओम अपने डैड के साथ ही रहेगी। तो आंटी वान को ये सब जानकर थोड़ा अजीब लगता है और उन्हें लगता है कि सरात उनसे कुछ ना कुछ जरूर छुपा रहा है। उसके बाद सरात नैना से मिलने के लिए जाता है तो नैना भी सरात से यही सवाल पूछती है कि ओम कहाँ पर है। तो सरात उसे भी यही बताता है कि ओम के डैड की तबीयत खराब हो गई है, जिस वजह से ओम अपने डैड से मिलने गई है और वो कुछ दिन वहीं पर रहेगी। और सरात ये कहकर नैना के साथ रोमांस करने लगता है कि तभी वहाँ पर वॉन भी आ जाता है और वो भी सरात से ओम के बारे में ही पूछता है। तो सरात उसे भी यही बात बताता है कि ओम के डैड की तबीयत खराब हो गई है, जिस वजह से ओम अपने डैड के पास है और वो कुछ दिन वहीं पर रहेगी। पर वॉन को ये बात बिल्कुल भी ठीक नहीं लगती और उसे लगता है कि इसमें कुछ ना कुछ घोटाला जरूर है। आगे वो ये बात जाकर विन और आरा को भी बताता है कि सरात हमसे कुछ ना कुछ जरूर छुपा रहा है ओम को लेकर। विन भी वॉन की बातें सुनकर पूरी तरह सोच में पड़ जाता है और उसे भी सरात पर शक होने लगता है। लेकिन तभी आरा उन लोगों को कहती है कि ख्याली पुलाव पकाना बंद करो, तुम लोगों को पता है ना कि ओम के डैड की तबीयत खराब है तो ओम अपने डैड से मिलने के लिए गई होगी, इसमें क्या बड़ी बात है, जैसे ही उसके डैड की तबीयत ठीक हो जाएगी वो वापस आ जाएगी।
दूसरी तरफ़ ओम उस जगह से निकलने की बहुत कोशिश करती है, पर वो नहीं निकल पाती और इस चक्कर में बेचारे को प्यास लग जाती है तो वो पानी पीने की भी बहुत कोशिश करती है, पर वो नहीं पी पाती। इधर सरात ओम को इतनी तकलीफ़ में छोड़कर अपनी गर्लफ्रेंड नैना के साथ कैंडल लाइट डिनर कर रहा होता है और उसके साथ मज़े कर रहा होता है। तो तोंग उन दोनों को एक साथ देख लेती है और वो ये बात जाकर रिजॉर्ट के सारे स्टाफ को भी बताती है। तो सारे स्टाफ सरात के बारे में गॉसिप करने लगते हैं कि वो कैसा इंसान है, एक वक्त पर वो दो लड़कियों को डेट कैसे कर सकता है। और रिजॉर्ट के सारे स्टाफ को ओम के लिए बुरा भी लगता है कि सरात उसे धोखा दे रहा है। आगे नैना कुछ ज़्यादा ही ड्रिंक कर लेती है, जिस वजह से वो नशे में सरात के साथ रोमांस करने लगती है कि तभी वहाँ पर बिजली कड़कने लगती है। तो सरात जैसे ही देखता है कि बाहर बारिश हो रही है तो उसे ओम का ख्याल आता है और वो नैना को सुलाकर ओम से मिलने के लिए चला जाता है। इधर ओम पानी में पूरी तरह भींग जाती है और उसकी हालत बहुत ही खराब हो जाती है कि तभी वहाँ पर सरात आता है और ओम की ऐसी हालत देखकर बेचारे को बहुत ही बुरा लगता है। तो वो ओम को अपनी बाहों में उठाकर रिजॉर्ट वापस लेकर जाता है। उसके बाद वो उसके कपड़े चेंज करता है और उसे दवाई खिलाता है और ये सब करके सरात उसे वहाँ पर अकेले छोड़कर जाने लगता है कि तभी ओम नींद में सरात का ही नाम चिल्लाने लगती है। तो सरात अपने आप को नहीं रोक पाता, भले ही सरात ओम से बदला ले रहा हो पर वो उससे बहुत प्यार भी करता है और वो उसे तकलीफ़ में नहीं देख सकता, इसलिए सरात पूरी रात उसके पास रुकता है और उसकी देखभाल करता है। अगली सुबह जब ओम की नींद खुलती है और वो अपने आप को ऐसी हालत में देखती है तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है कि तभी उधर से सरात आता है और ओम को बताता है कि कल रात उसने ही उसके कपड़े चेंज किए हैं और उसके साथ कल उसने वो सब किया जो वो करना चाहता था। तो ओम ये सब सुनकर पूरी तरह डर जाती है। तो सरात कहता है, तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हें इतनी आसानी से मरने दूँगा? जब तक मेरा बदला पूरा नहीं हो जाता तब तक मैं तुम्हें मरने नहीं दूँगा। मैं तुम्हें इसी तरह टॉर्चर करता रहूँगा ताकि तुम्हारे बाप को भी पता चले कि जिस तरह मैं और मेरे पापा पास्ट में तड़पे हैं उसी तरह तुम्हारा बाप भी अपनी बेटी की ऐसी हालत देखकर तड़पे। तो ओम यहाँ पर फिर से सरात से भीख मांगने लगती है कि वो अपने बदले को छोड़ दे और उसे वहाँ से जाने दे, पर सरात अपने बदले के नशे में इतना चूर हो जाता है कि उसे सही और गलत का भी फ़र्क पता नहीं चलता और वो ओम के साथ ज़बरदस्ती करने लगता है। तो ओम सरात की ऐसी हरकतों से पूरी तरह सहम जाती है और टेसवे बहाने लगती है और सरात उसे रोते हुए देखकर खूब हंसता है और कहता है, मेरी जान अभी तो ये शुरुआत है, आगे आगे देखो तुम्हारे साथ होता क्या है। और सरात ये कहकर उसे रूम में लॉक करके वहाँ से चला जाता है और बेचारी ओम सिर्फ़ टेसवे बहाती है क्योंकि उसके पास टेसवे बहाने के अलावा कोई चारा ही नहीं होता। इधर आरा और विन की केमिस्ट्री भी धीरे धीरे परवान चढ़ने लगती है और इन दोनों के बीच भी क्यूट सा मोमेंट होने लगता है। लेकिन इधर बेचारा वोन ओम की याद में पूरी तरह देवदास हो गया होता है क्योंकि उसे दिल से फीलिंग आ रही होती है कि ओम किसी प्रॉब्लम में है। कि तभी वहाँ पर नैना और सरात विन से मिलने के लिए आते हैं। तो वोन यहाँ पर फिर से सरात से पूछता है कि ओम कहाँ पर है। तो सरात कहता है, मैंने तुम्हें एक बार बताया है ना कि ओम अपने पापा के पास है, क्या तुम्हें ये बात समझ में नहीं आती? तो वॉन कहता है, ओम कहाँ पर है, मुझे उसका एड्रेस दे दो ताकि मैं उससे मिलने के लिए जा सकूँ। पर सरात उसे एड्रेस नहीं देता और कहता है उसके पापा की तबीयत खराब है और वो अपने पापा के साथ अकेले रहना चाहती है तो उसे अकेले रहने दो। और सरात ये कहकर वहाँ से चला जाता है। इधर आंटी वान ओम के लिए खाना लेकर जाती है तो ओम आंटी वान से हेल्प मांगती वो उसे यहाँ से निकलने में हेल्प करे, पर आंटी वान उसकी हेल्प नहीं करती क्योंकि वो सरात के हुक्म के खिलाफ नहीं जा सकती और वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है और बेचारी ओम फिर से टेस्वे बहाने लगती है। इधर सरात और नैना एक दूसरे के साथ गुटुरगु गुटुरगु करते।
इधर सरात और नैना एक दूसरे के साथ गुटुरगु गुटुरगु करते हैं, पर सरात का सारा ध्यान ओम पर रहता है और नैना ये सब नोटिस कर रही होती है। सरात कुछ खोया खोया सा है। आगे आंटी वान को भी ओम की ऐसी हालत नहीं देखी जाती और वो सरात को कहती है कि वो ओम को यहाँ से जाने दे, उसके साथ इतनी बेरहमी से पेश ना आए। पर सरात पर तो पर सरात पर तो बदला लेने का भूत इस तरह सवार होता है कि वो आंटी वान की भी बात नहीं सुनता। तो आंटी वान सरात को समझाने की बहुत कोशिश करती है कि इन सब में ओम की क्या गलती है, वो उसके साथ इस तरह बिहेव क्यों कर रहा है। पर सरात आंटी वान की भी एक बात नहीं सुनता तो आंटी वान भी वहाँ से चली जाती है। आगे सरात ओम के लिए खाना लेकर जाता है और उसे कहता है, मेरी जान कैसी हो, यहाँ पर ठीक तो लग रहा है ना? तो ओम कहती है, सरात तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, प्लीज मुझे यहाँ से जाने दो। तो सरात कहता है, मेरी जान मैं तुम्हें इतनी आसानी से यहाँ से कैसे जाने दे सकता हूँ, तुम्हारे बाप ने जो मेरे साथ किया है उसका हिसाब तो तुम्हें चुकाना ही पड़ेगा। तो ओम कहती है, मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ रही हूँ, प्लीज मुझे यहाँ से जाने दो। पर सरात उसकी एक बात भी नहीं सुनता, उल्टा अपने दिल की सारी भड़ास उस पर निकालता है और उसके साथ जबरदस्ती भी करने लगता है। तो बेचारी फिर से टेसुए बहाने लगती है कि तभी सरात को नैना का कॉल आ जाता है तो ओम चिल्लाने लगती है। तो सरात उसे धमकी देता है कि अगर उसने नैना के सामने एक वर्ड भी निकाला तो वो उसके बाप को जान से मार डालेगा। तो बेचारी ओम अपने मुंह पर ताला रख के सरात के सारे अत्याचारों को सहती है और इधर सरात नैना से बहुत ही रोमांटिक बातें करता है, वो भी ओम के सामने, और उसका दिल जलाने का एक मौका भी नहीं छोड़ता। और बेचारी ओम अपनी फूटी किस्मत पर सिर्फ रोती ही है, क्योंकि उसने जिस इंसान पर भरोसा किया, जिसे इतना प्यार किया, उस इंसान ने उसके भरोसे और दिल को तोड़कर चकनाचूर कर दिया। इधर नोडी भी अपने स्कूल से वापस आ जाती है और वो तैन के साथ मिलकर ओम को ढूंढने की कोशिश करती है और वो लोग ओम के बहुत नजदीक भी आ जाते हैं कि तभी वहाँ पर आंटी वान आ जाती है और उन दोनों को वहाँ पर देख लेती है और उन दोनों को डांट कर वहाँ से भगा देती है। दूसरी तरफ सरात ओम की लाइफ बर्बाद करके नैना के साथ शादी करने की प्लानिंग कर रहा होता है कि तभी सरात को उसके बंदे का कॉल आता है कि ओम के पापा की तबीयत बहुत ही खराब हो गई है। तो सरात ओम के पापा से मिलने के लिए जाता है और उन्हें कहता है, तुम इतनी आसानी से नहीं मर सकते, तुम्हें तो अभी अपनी बेटी की लाइफ बर्बाद होते हुए देखना है। मैं तुम्हारी बेटी को पूरी जिंदगी अपनी मिस्ट्रेस बनाकर रखूंगा और उसे खूब टॉर्चर करूंगा, और वो भी तुम्हारी आंखों के सामने। जिस तरह तुमने मेरी लाइफ बर्बाद की है उसी तरह मैं तुम्हारी बेटी की लाइफ बर्बाद करूंगा, तुम्हें तिल तिल कर मारूंगा, वो भी तुम्हारी बेटी को बहुत ज्यादा दर्द पहुंचाकर। तो ओम के पापा सरात को बताने की बहुत कोशिश करते हैं कि उसने उसकी मॉम के साथ कुछ भी गलत नहीं किया, पर सरात उसकी बात सुनने को तैयार ही नहीं होता, क्योंकि वो अपने बदले में इतना पागल हो गया होता है कि उसे सही और गलत का पता ही नहीं चलता। और इधर ओम के पापा की तबीयत और खराब हो जाती है सरात की इन सारी बकवास बातों को सुनकर। इधर नैना अपना वेडिंग ड्रेस ट्राई करने के लिए जाती है, पर उसे समझ में नहीं आ रहा होता है तो वो चिट को कॉल करके हेल्प मांगती है। तो चिट के साथ क्रिट भी उसके साथ शॉप पर आ जाता है उसकी हेल्प करने के लिए। तो नैना जैसे ही क्रिट को देखती है वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। तो वो शॉपकीपर और चिट दोनों मिलकर नैना को कहते हैं, तुम वेडिंग ड्रेस ट्राई तो कर लोगी, पर ग्रूम के लिए हम सूट कैसे फाइनलाइज करेंगे बिना तुम दोनों के कपड़ों को मैच किए, तो क्यों ना तुम ट्रीट को अपना ग्रूम बना लो ताकि हम डिसाइड कर सके कि तुम्हारी वेडिंग ड्रेस के साथ कौन सा सूट जचेगा। तो नैना इस बात पर ऑब्जेक्शन लगाने लगती है, पर क्रिट उसकी एक बात भी नहीं सुनता, उल्टा उसके साथ फ्लर्ट करने लगता है। और नैना ये सब देखकर।
पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। आगे वो दोनों अच्छे से रेडी होकर बाहर आते हैं। नैना उस शादी के जोड़े में बहुत ही प्यारी लग रही होती है और क्रिट की नजर तो उससे हटती ही नहीं और नैना की भी नजर क्रिट से नहीं हटती। वेल आपको यहाँ पर इन दोनों का क्यूट सा मोमेंट भी देखने को मिलेगा। आगे क्रिट फिर से नैना को पटाने की कोशिश करता है पर नैना उसे भाव ही नहीं देती और उसे बताती है कि बहुत जल्द मेरी शादी होने वाली है, इसलिए मेरा पीछा छोड़ दो। कि तभी वहाँ पर सरात भी आ जाता है और नैना सरात के साथ वहाँ से चली जाती है और बेचारा किरीट देखता ही रह जाता है। आगे सरात और नैना बीच पर जाकर खूब मस्ती करते हैं और एक दूसरे के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं और इधर ओम खिड़की से उन दोनों को एक साथ देख लेती है तो बेचारी का दिल तो और टूट जाता है और बेचारी सैड होकर बैठ जाती है। आगे सरात फिर से ओम के पास आता है अपनी भड़ास निकालने के लिए और वो फिर से उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है, पर इस बार ओम कोई भी रिएक्ट नहीं करती और सरात जो चाहता है वो उसे करने देती है। तो सरात को ये सब देखकर बहुत ही अजीब लगता है क्योंकि ओम उसके किसी बातों पर रिएक्ट नहीं कर रही होती है, इस वजह से वो गुस्से से वहाँ से चला जाता है और ओम टेसवे बहाने लगती है। इधर औरन अपनी माँ को बताती है कि मिस्टर चो आजकल उसे भाव नहीं दे रहे बल्कि वो उसे कटे कटे रह रहे हैं। तो उसकी माँ ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और कहती है मिस्टर चो को तुम अपने हाथ से नहीं जाने दे सकती, अगर मिस्टर चो हमारे हाथ से चले गए तो हमारी इनकम पर तो बैंड ही लग जाएगा। तो औरन कहती है तो मैं क्या करूँ, मैं तो पूरी कोशिश कर रही हूँ ना, पर मिस्टर चो मुझे भाव ही नहीं दे रहे। तो उसकी माँ कहती है फिर तुम्हें कुछ ऐसा करना होगा जिससे मिस्टर चो तुमसे दूर ही ना रह पाए। आगे औरन मिस्टर चो को जाकर अपनी झूठी प्रेगनेंसी के बारे में बता देती है कि वो उनके बच्चे की माँ बनने वाली है। तो मिस्टर चो जैसे ये बात सुनते हैं उन पर तो दुखों का पहाड़ ही टूट पड़ता है क्योंकि उन्होंने कभी भी नहीं सोचा था कि वो इतनी जल्दी बाप बन जाएंगे। तो औरन यहाँ पर अपनी चुपड़ी चुपड़ी बातों से मिस्टर चो को इतना मैनिपुलेट करती है कि मिस्टर चो भी उसकी बातों में आ जाते हैं और उसे और उसके बच्चे को एक्सेप्ट कर लेते हैं। आगे सरात ओम के पास जाता है और उसे खींच कर उसके पापा के पास लेकर जाता है। तो ओम अपने पापा की ऐसी हालत देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो सरात से भीख मांगने लगती है कि वो उसके पापा को छोड़ दे, अगर उसने ऐसा नहीं किया तो उसके पापा तड़प तड़प कर यहीं पर मर जाएंगे। पर सरात ओम की एक बात भी नहीं सुनता क्योंकि वो एक नंबर का जल्लाद बन गया होता है जिसे अपने बदले के आगे कुछ भी दिखाई नहीं देता। उल्टा वो ओम के पापा को और तकलीफ देने के लिए उसी के सामने उसकी बेटी के साथ जबरदस्ती करने लगता है। तो ओम के पापा अपनी बेटी की ऐसी हालत पर बहुत ही रोने लगते हैं और उनकी तबीयत और खराब होने लगती है। इधर ओम सरात को मना करती है कि वो उसके साथ ऐसा ना करे, पर सरात रुकने का नाम ही नहीं लेता, जिस चक्कर में ओम बेहोश हो जाती है। तो सरात बहुत ही परेशान हो जाता है और उसे घर लेकर जाता है और वो आंटी वान को कहता है कि आप कुछ भी करिए पर ओम को होश में लाइए। तो आंटी वान कहती है इसे जब होश आना होगा तभी होश आएगा, इसमें मैं कुछ भी नहीं कर सकती। इधर नैना को भी सरात के बिहेवियर पर बहुत ही शक हो जाता है कि वो बार बार आखिरकार इस घर में जाता क्यों है। तो वो उस घर में चेक करने के लिए जाती है, लेकिन तभी वहाँ पर आंटी वान आ जाती है और वो नैना को समझा बुझाकर वहाँ से भेज देती है। और इधर सरात ये सब देख रहा होता है। आगे सरात ओम को होश में लाने के लिए बहुत ही जतन करता है, उसे Kiss करता है, उसके देह हाथ को पोंछता है और अपनी दिल की सारी बातें भी उससे करता है। वेल यहाँ पर हमें पता चलता है कि सरात ओम से बहुत ही प्यार।
प्यार कर बस उसका बदला उसके प्यार पर हावी हो जाता है, जिस वजह से वो ओम के साथ इतनी बदसलूकियां कर देता है। आगे ओम को होश आ जाता है पर वो सरात से बात नहीं करती, उल्टा मुंह फेर लेती है। तो सरात को भी गुस्सा आ जाता है और वो वहां से चला जाता है, पर उसे इस बात की खुशी होती है कि ओम की हालत ठीक है। और इधर ओम अपने साथ हुए अत्याचारों को याद करके सिर्फ टेसुए बहाती है, क्योंकि उसे टेसुए बहाने के अलावा कुछ आता ही नहीं। आगे वो नारा और विन तैन से ओम के बारे में पूछते हैं कि ओम कहाँ पर है, तो तैन उन्हें भी यही बताती है कि ओम के डैड की तबीयत खराब हो गई है, जिस वजह से वो अपने डैड के साथ है और वो कुछ दिन वहीं पर रुकेगी। तो वॉन कहता है तुम्हें तो वॉन कहता है तुम्हें ओम के घर का एड्रेस पता है ना, प्लीज हमें बता दो। तो तैन उन दोनों को ओम के घर का एड्रेस बता देती है। इधर आंटी वान ओम के लिए खाना लेकर जाती है पर ओम खाने से मना कर देती है और जब ये बात सरात को पता चलती है तो उसे बहुत ही गुस्सा आता है और वो फिर से ओम के पास जाता है और वहां जाकर अपनी सारी भड़ास निकाल देता है। तो ओम फिर से अपने टेसुए बहाने लगती है और सरात को अच्छा नहीं लगता और वो वहां से चला जाता है। इधर नोटी को अपने बहन की याद आ रही होती है, जिस वजह से वो खाना पीना त्याग देती है। तो सारे लोग उसे समझाने में लगे हुए होते हैं कि उसकी बहन बहुत जल्द वापस आ जाएगी, वो इस तरह परेशान ना हो, पर नूरी समझने का नाम ही नहीं लेती और अपनी बहन को याद करके खूब रोने लगती है कि तभी वहाँ पर मिस वान आ जाती है और आंटी वान नूडी को डांट फटकार कर खाना खिला देती है। इधर वो लोग ओम का घर ढूंढने के लिए हर रास्ते के चक्कर लगाते हैं पर उन्हें कहीं भी ओम का घर नहीं मिलता। तो वो लोग थक हार कर एक शॉप पर जाकर बैठ जाते हैं कि तभी उधर से शॉप की मालकिन उन्हें बताती है कि ये रहा ओम का घर। तो वो लोग ये बात जानकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं, क्योंकि वो लोग उस गली के दस बार चक्कर लगा चुके होते हैं पर उन्हें पता नहीं चलता कि वही घर ओम का है। आगे वो आंटी उन लोगों को बताती है कि वो घर बहुत दिनों से खाली पड़ा हुआ है, वहाँ पर कोई भी नहीं रहता। तो वो लोग ये बात जानकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते कि अगर ओम यहाँ पर नहीं है तो फिर वो कहाँ पर है। और उन लोगों का सारा शक सरात पर ही जाता है कि सरात नहीं ओम के साथ कुछ किया है। इधर आंटी वान चोरी छुपे ओम की हेल्प करती है बिना ओम को पता चले और वो रूम खुला छोड़ देती है। तो ओम इसी मौके का फायदा उठाकर वहाँ से भागने लगती है। तभी आंटी वान अचानक पानी में गिर जाती है। तो ये महान लड़की अपने भागने का मौका छोड़कर आंटी वान को बचाने के लिए चली जाती है। आगे आंटी वान के पैरों में मोच आ जाती है तो ओम उनका बहुत ही अच्छे से ख्याल रखती है। तो आंटी वान को ये सब देखकर बहुत ही अच्छा लगता है और वो ओम को कहती है मैं तुम्हारी हेल्प करना चाहती हूँ पर मैं चाहकर भी तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकती। तो बेचारी ओम को फिर से अपने जेल में वापस जाना ही पड़ता है। आगे साथ फिर से ओम के पास जाता है अपनी भड़ास निकालने के लिए और वहां जाकर अपनी भड़ास निकालता है और उसके साथ जबरदस्ती भी करने लगता है। लेकिन तभी वहां पर आंटी वान आ जाती है और सरात वहां से चला जाता है।
इधर चिटकिट और नैना की फोटो को पब्लिकली पोस्ट कर देता है तो उस फोटो पर ढेर सारे कमेंट्स और ढेर सारे लाइक्स आते हैं,
जिसे देखकर तो किट के खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहता और वो ये बात जाकर नैना को बताता है। तो नैना जैसे ये सब सुनती है वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो जब उन पोस्ट को देखती है और उनके कमेंट्स पढ़ती है,
पहले तो उसे ये सब पढ़ के थोड़ा अजीब लगता है लेकिन बाद में उसे भी धीरे धीरे अच्छा लगने लगता है कि तभी वहाँ पर सरात आ जाता है और वो नैना से पूछता है कि वो क्या देख रही थी, पर नैना उसे कुछ भी नहीं बताती और बात को टाल देती है। आगे फिर वो सरात के पास जाता है और उससे ओम के बारे में पूछता है। तो सरात कहता है मैं तुम्हें कितनी बार कहूँ कि ओम अपने पापा के पास है और उनकी देखभाल कर रही है, क्या ये बात तुम्हारे भेजे में नहीं घुसती? तो वॉन कहता है मैं गया था ओम के घर पर, वहाँ पर ना ही ओम है और ना ही उसके पापा।
तो बताओ वो दोनों कहाँ पर है? तो सरात यहाँ पर झूठ बोलने लगता है कि वो लोग एक सेफ़ जगह पर है और मैं तुम्हें उस बारे में नहीं बता सकता। तो नैना को ये सब थोड़ा अजीब लगता है। तो सरात उसे
अपनी प्यारी प्यारी बातों में फिर से फंसा लेता है और नैना इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देती।
आगे वो घर जाता है और सबको बताता है कि सरात जानबूझकर हमें ओम के बारे में नहीं बता रहा क्योंकि उसने ओम के साथ कुछ गलत किया है जो हमें नहीं पता। तो विन कहता है फिर हमें
ओम को ढूंढना होगा और सरात ओम को अपने आप से ज्यादा दूर नहीं रख सकता, इसका मतलब वो रिजॉर्ट में ही है, इसलिए हमें मिलकर रिजॉर्ट की तलाशी लेनी होगी ताकि हम ओम को ढूंढ सके। आगे सारे लोग मिलकर रिजॉर्ट की तलाशी लेने लगते हैं पर उन्हें कुछ भी पता नहीं चलता।
इधर नैना फिर से उस घर के करीब जाती है और उस घर का दरवाजा खोलने ही वाली होती है कि तभी वहाँ पर आंटी वान आ जाती है और वो फिर से नैना को रोक लेती है और नैना को खाली हाथ ही वहाँ से जाना पड़ता है। इधर ओम के पापा की तबीयत फिर से खराब हो जाती है तो सरात ओम के पापा पर जरा सा भी रहम नहीं करता, उल्टा उन्हें जली कटी बातें सुनाता है जिससे उनकी और तबीयत खराब हो जाती है और सरात ये सब करके बहुत ही खुश हो रहा होता है। इधर क्रिट भी रिजॉर्ट आ जाता है तो वो ओम के बारे में पूछता है तो तैन उसे बताती है कि ओम के पापा की तबीयत खराब है इसलिए वो कुछ दिनों के लिए अपने पापा के पास रहने के लिए गई है। उसके बाद क्रिट नैना के पास जाता है, उससे जाकर अपने प्यार का इजहार करता है और उसे ये भी कहता है कि वो सरात से शादी ना करे बल्कि वो उससे शादी करे क्योंकि वो उसे बहुत ही खुश रखेगा। पर क्रिट की एक बात भी नहीं सुनती, उल्टा उसकी बेइज्जती करती है। तो क्रिट को भी गुस्सा आ जाता है और वो कहता है मैं तुम्हारी शादी सरात से होने नहीं दूंगा क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। तो नैना कहती है लेकिन मैं तुमसे प्यार नहीं करती, मैं सरात से प्यार करती हूँ और मैं उसी से शादी करूंगी। तो क्रिट को इस बात पर बहुत ही गुस्सा आ जाता है और वो नैना को जबरदस्ती किस कर लेता है। तो नैना भी उसे खींचकर एक थप्पड़ मार देती है और ये सब विन देख लेता है। तो उसे ये सब देखकर बहुत ही अजीब लगता है।
इधर विन को एक घर पर शक होता है और उसे लगता है कि सरात यहीं पर ओम को छुपा कर रख सकता है, तो वो आरा को उस घर में चेकिंग करने के लिए भेजता है कि उस घर में ओम है या नहीं।
दूसरी तरफ क्रिट गुस्से से सरात के पास जाता है और उसे बताता है कि वो नैना से बहुत प्यार करता है
और वो उससे शादी भी करना चाहता है, इसलिए उसे नैना से शादी नहीं
करनी चाहिए। तो सरात जैसे ये बात सुनता है उसके गुस्से का तो कोई ठिकाना ही नहीं रहता कि तभी वहाँ पर नैना भी आ जाती है और उन दोनों की लड़ाई को रोकती है किरीट को वहाँ से जाने को कहती है, पर किरीट जाने का नाम ही नहीं लेता, उल्टा वो सरात को ये भी बताता है कि वो नैना से प्यार करता
और इसलिए उसने नैना को कई बार किस भी किया है। तो सरात जैसे ये बात सुनता है उसका तो खून ही खौल उठता है और वो किरीट को मारने के लिए चला जाता है।
और यहाँ पर दोनों बंदों में एक बंदी के लिए लड़ाई होने लगती है कि तभी वहाँ पर विन आ जाता है जो कि सरात को उस घर से डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करता है और वो कहता है अगर तुम दोनों ही नैना से प्यार करते हो तुम दोनों ही नैना के लिए अपना प्यार साबित करो।
तो क्यों ना
जो भी इस समुंदर से नैना के लिए पहले मोती लेकर आएगा वही नैना का जीवन साथी होगा। तो दोनों बंदे मिलकर पागलों की तरह नदी में चले जाते हैं मोती ढूंढने के लिए ताकि वो अपना प्यार साबित कर सके। और बेचारी नैना ये सब देखती ही रह जाती है। अरे भाई कोई नैना से भी तो पूछो कि वो किसके साथ रहना चाहती है। इधर आरा को फाइनली ओम मिल जाती है और वो उसे छुड़ा ही रही होती है कि तभी वहाँ पर आंटी वान आ जाती है। तो आंटी वान भी इस बार उन दोनों को नहीं रोकती बल्कि उन दोनों की हेल्प करती है और वो ओम को कहती है कि यहाँ से जितनी दूर भाग सको भाग जाओ। तो ओम आंटी वान को थैंक यू कहती है और आरा के साथ वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ नैना ओम को देख लेती है जिसे देखकर वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। इधर सरात भी जब ओम को भागते हुए देख।
देखता है वो तो पूरी तरह पागल हो जाता है और सरात ओम को रोकने की बहुत कोशिश करता है, पर ओम रुकने का नाम ही नहीं लेती और वो विन के साथ वहाँ से चली जाती है। तो सरात यहाँ पर ओम को अपने प्यार का वास्ता भी देता है, उससे प्यार भी कन्फेस करता है, पर ओम उसकी एक बात भी नहीं सुनती, उल्टा उसके रिंग को पानी में फेंक देती है और सरात देखता ही रह जाता है।
इधर
नैना जब अपने प्योनसे को किसी और लड़की के लिए इतना पागल देखती है वो तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और फाइनली नैना को पता चल जाता है कि सरात उससे नहीं बल्कि ओम से प्यार करता है और उसने ओम को किडनैप करके रखा है। ये सब जानकर तो नैना का दिल पूरी तरह टूट जाता है और नैना सरात से अपने सारे रिश्ते तोड़कर वहाँ से चली जाती है। पर सरात नैना का पीछा नहीं छोड़ता और उसके पास जाता है, उसे समझाने की कोशिश करता है, पर नैना उसकी एक बात भी नहीं सुनती क्योंकि हमेशा सरात उससे झूठ बोलता है और वो हमेशा उसकी बातों पर भरोसा करके धोखा खा जाती है और इसी वजह से नैना उससे अपने सारे रिश्ते तोड़कर वहाँ से चली जाती है। आगे सरात अपना सारा गुस्सा आंटी वान पर निकालता है और कहता है आपके होते हुए ओम यहाँ से कैसे भाग गई। तो आंटी वान कहती है तुमने जो ओम के साथ किया है वो बहुत ही गलत किया है और ये बात तुम्हें अभी तक रियलाइज नहीं हुई है और जिस दिन तुम्हें ये बात रियलाइज होगी ना कि तुमने ओम के साथ बहुत गलत किया है उस दिन बहुत देर हो चुकी होगी और तुम्हारे पास पछताने के अलावा कुछ भी नहीं बचा होगा।
और
और आंटी वान ये कहकर वहाँ से चली जाती है। इधर क्रीट को साथ पर बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि उसने जो ओम और नैना के साथ किया होता है वो बहुत ही गलत किया होता है। तो आंटी वान उसे बताती है कि सरात बहुत ही अच्छा लड़का है, वो दिल का बहुत ही अच्छा है, लेकिन वो
अपने बदले की वजह से पूरी तरह पागल हो गया है।
और यहाँ पर आंटी वान क्रीट को सरात की पूरी स्टोरी बताती है। तो क्रीट ये सब जानकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है।
उसके
उसके बाद क्रीट नैना के पास जाता है, उसे शांत करने की कोशिश करता है, पर नैना का सारा गुस्सा क्रीट पर ही निकल जाता है और वो कहती है तुम तो चाहते ही थे ना मेरा रिश्ता सरात से टूट गया, लो टूट गया, अब तो तुम्हारे कलेजे को ठंडक पड़ गई होगी ना। तो क्रीट को नैना की ऐसी हालत नहीं देखी जाती और वो बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है। उसके बाद सरात नैना के पास आता है और उसे अपनी प्यारी प्यारी बातों में फिर से फंसा लेता है और नैना फिर से उसके प्यारी प्यारी बातों में आ जाती है।